नमस्कार दोस्तों, आपको हमारे चैनल Analysis Science में स्वागत किया जाता है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम यहाँ पर जो है M.A Fourth Semester examination 2022-23 का ancient history culture and archaeology paper fourth पढ़ेंगे। इसके पहले हमने जो है यहाँ पर पेपर फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड तीनों पेपर अपलोड किया है। उसमें जो है डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर लिंक दी गई है, एमए पेपर की प्लेलिस्ट दी गई है, वहाँ से जा कर के आप जो है एमए history का यहाँ पर ancient history culture and archaeology का पेपर तीनों देख सकते हैं। साथ ही साथ बता दें आपको इस चैनल पर Ba, Bsc, Ma, MSc और यहाँ पर बीएससी और एमएससी मैथमेटिक्स का लेक्चर भी आपको यहाँ पर मिलेगा। चलिए यहाँ से हम वीडियो को अब शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर वीडियो है, यहाँ पर जो है ancient history culture and archaeology का पेपर फोर्थ है। पेपर फोर्थ का नाम है Social and Economic History। चलिए यहाँ से हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर टाइम दिया गया है, दो घंटे का पेपर होगा, मैक्सिमम मार्क जो है वह पचहत्तर अंकों का होगा। चलिए यहाँ से देखिए अपने सेक्शन ए पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर जो पेपर है वह थ्री सेक्शन में डिवाइड है, एक सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर सेक्शन ए पढ़ेंगे। देखिए यहाँ पर सेक्शन ए है, सेक्शन ए जिसे हम खंड आ कहेंगे, very short answer type question है, अति लघु उत्तरीय प्रश्न है। चलिए यहाँ से देखिए नोट में क्या दिया गया है। देखिए नोट में दिया गया है attempt any three question write answer in fifty words each question carries three marks. अर्थात यहाँ पर जो है सेक्शन ए में टोटल आपको यहाँ पर पाँच क्वेश्चन दिए जाएँगे, जिनमें से तीन ही क्वेश्चन का आपको आंसर देना है। यदि आप एक क्वेश्चन का आंसर देंगे तो आपको यहाँ पर जो है नाइन मार्क्स मिलेंगे। यदि तीन क्वेश्चन का आंसर देंगे टोटल नाइन, नाइन मार्क्स, एक क्वेश्चन का आंसर देंगे तीन मार्क्स मिलेंगे। यदि आप तीन क्वेश्चन का आंसर देंगे तो नाइन मार्क्स मिलेंगे। अर्थात सेक्शन ए से टोटल आपको नाइन मार्क्स मिलेंगे। और इसकी सबसीमा जो है वह पचास शब्दों में, एक क्वेश्चन का आंसर आप पचास शब्दों में लिखेंगे। चलिए यहाँ से हम क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन है यहाँ पर write the short note on the following. यहाँ पर निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणियाँ लिखनी है। पहला है यहाँ पर उपनयन। उपनयन पर आपको जो है यहाँ पचास वर्ड जो है पचास शब्दों में इस पर एक शॉर्ट नोट्स लिखना है। यहाँ पर है अंतस्य, इस पर भी एक शॉर्ट नोट्स लिखना है। क्वेश्चन नंबर इसका सी है। देखिए यहाँ पर विष्ट, विष्टि पर आपको जो है यहाँ पर जो है यहाँ पर आप विष्टि पर आपको जो है यहाँ पर शॉर्ट नोट लिखना है पचास शब्दों में। यहाँ से इरिगेशन सिस्टम है, यहाँ से इरिगेशन सिस्टम अर्थात सिंचाई व्यवस्था पर आपको यहाँ से पचास शॉर्ट नोट्स लिखने हैं। यहाँ पचास शब्दों में शॉर्ट नोट्स लिखते हैं। क्वेश्चन नंबर ई है यहाँ पर जो है सार्थवाह, इस पर भी आपको शॉर्ट नोट्स ही लिखना है। अर्थात इसमें से केवल तीन या पाँच में से आपको तीन ही क्वेश्चन का आंसर देना है, वो पचास शब्दों में। चलिए यहाँ से हम क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए सेक्शन बी, अब सेक्शन बी पढ़ते हैं। देखिए सेक्शन बी है यहाँ पर, सेक्शन बी है खंड आ है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, लघु उत्तरीय प्रश्न है। चलिए यहाँ पर देखिए नोट में क्या दिया गया है। नोट में है कि attempt any four question from this section, answer each question about two twenty five word, each question carries nine marks. अर्थात कह रहा है जो सेक्शन बी में है टोटल आपको सेवन क्वेश्चन दिए जाएँगे, जिनमें से चार ही क्वेश्चन का आपको चार ही क्वेश्चन का आपको आंसर देना है।
यदि आप एक क्वेश्चन का आंसर देंगे तो आपको 9 मार्क्स मिलेंगे और यदि आप यहाँ पर जो है सबसे ज़्यादा मार्क्स आपको इसी सेक्शन से मिलेंगे। यदि आप 4 क्वेश्चन का आंसर दें टोटल 36 मार्क्स आपको इसी मिलेंगे। और सब सीमा दी गई है 225 शब्दों में आपको एक क्वेश्चन का आंसर देना है। चलिए यहाँ से हम क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है टू ए टू का ए है, critically examine the social position of Brahmans, Brahmans during the period of seventh century A D to यहाँ पर ट्वेल्थ सेंचुरी ए डी, अर्थात जो है 7वीं शताब्दी से 12वीं शताब्दी के मध्य जो ब्राह्मणों की जो है सामाजिक स्थिति का आप आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। यहाँ पर 7वीं शताब्दी से 12वीं शताब्दी के मध्य जो है जो ब्राह्मण की सामाजिक स्थिति है उसकी आलोचनात्मक जो है परीक्षण यहाँ पर कीजना है, करना है। वो भी 225 शब्दों में आपको आंसर लिखना है इसका। चलिए क्वेश्चन नंबर बी है। देखिए क्वेश्चन नंबर बी है, discuss the proprietary rights of women from seven century A D to यहाँ पर ट्वेल्थ सेंचुरी ए डी, अर्थात सतावीं शताब्दी से 12वीं शताब्दी ईस्वी तक स्त्रियों के मध्य स्त्रियों के संपत्तिक अधिकारों की यहाँ पर विवेचना करनी है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ये दिया है, इसका आंसर लिखना है आपको। चलिए क्वेश्चन नंबर सी पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सी है, what is the guild, throw light on the its function. श्रेणी किसे कहते हैं, इसके कार्यों पर प्रकाश डालिए। जो है यहाँ पर श्रेणी के, यहाँ पर श्रेणी की पहले परिभाषा लिखनी है कि इसे कहते हैं और इसके कार्यों पर जो इसका वर्क है उस पर आपको यहाँ पर प्रकाश डालना है, उसके बारे में लिखना है यहाँ पर। चलिए क्वेश्चन नंबर हम डी देखते हैं। क्वेश्चन नंबर डी है, write the short note on the trade routes in early medieval periods, अर्थात पूर्व मध्यकाल में व्यापारिक मार्ग पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। अर्थात पूर्व मध्यकाल में जो है आप व्यापारिक मार्ग पर आपको संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। क्वेश्चन नंबर डी है। चलिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ई पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर ई है, discuss the land ownership in early medieval period, अर्थात पूर्व मध्यकाल में भूस्वामित्व की विवेचना कीजिए। यहाँ पर पूर्व मध्यकाल में जो है भूस्वामित्व की विवेचना करना है। क्वेश्चन नंबर एफ है, discuss the chief characteristics of Indian feudalism, भारतीय सामंतवाद की मुख्य विशेषताओं का विशेषताओं का विवेचना कीजिए। यहाँ पर भारतीय सामंतवाद की जो मुख्य विशेषताओं की विवेचना करना है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम जी पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर जी है, discuss the change in the institution of slavery during early medieval India, अर्थात पूर्व मध्यकाल में दासत्व संस्था में होने वाली परिवर्तनों की विवेचना करना है। पूर्व मध्यकाल में जो दासत्व है संस्था में होने वाली परिवर्तनों की विवेचना करना है। क्वेश्चन नंबर जी है। अब चलिए यहाँ पर हम सेक्शन सी होगा, यहाँ पर लास्ट सेक्शन है, सेक्शन सी है यहाँ पर खंड सा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, अर्थात दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। चलिए यहाँ से नोट में क्या दिया गया है, देखिए नोट में है, attempt any two question from this section, answer each question in about 475 words, each question carries 50 marks। अर्थात यहाँ पर सेक्शन सी में जो है टोटल पाँच चार क्वेश्चन दिए जाएंगे, जिनमें से आपको दो ही क्वेश्चन का आंसर देना है। यदि आप एक क्वेश्चन का आंसर देंगे तो 15 मार्क्स मिलेंगे। यहाँ पर एक क्वेश्चन का आंसर आपको 475 शब्दों में लिखना है। चलिए यहाँ से हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन है, थ्री का ए है write a detailed note on social change during in early medieval India. पूर्व मध्यकालीन भारत में होने वाले सामाजिक परिवर्तनों पर एक विस्तृत टिप्पणी लिखिए। यहाँ पर पूर्व मध्यकालीन भारत में होने वाले जो सामाजिक परिवर्तन है उस पर एक विस्तृत टिप्पणी लिखना है यहाँ पर। यस, यहाँ पर विस्तृत टिप्पणी लिखना है। चलिए यहाँ से क्वेश्चन नंबर हम बी पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर बी है write an essay on trade and commerce in early medieval India. पूर्व मध्यकालीन भारत में व्यापार एवं वाणिज्य पर निबंध लिखिए। पूर्व मध्यकालीन भारत में जो व्यापार और वाणिज्य है उस पर एक निबंध लिखना है, एस्से लिखना है, वो भी यहाँ पर 475 अर्थात 475 शब्द में। चलिए क्वेश्चन नंबर सी पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सी है write an essay essay on status of women during early medieval India. अर्थात जो है यहाँ पर पूर्व मध्यकालीन भारत में स्त्रियों की दशा पर, यहाँ पर जो है पूर्व मध्यकालीन भारत में स्त्रियों की दशा पर एक निबंध लिखना है। चलिए यहाँ से हम क्वेश्चन नंबर डी पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर डी है throw light on the system of agriculture and animal husbandry husbandry during periods of your study. अर्थात अपने अध्ययन काल में कृषि एवं पशुपालन व्यवस्था पर प्रकाश डालिए। अपने अध्ययन काल में जो है यहाँ पर आप, आपके अध्ययन काल में जो है कृषि और पशुपालन की व्यवस्था पर आपको प्रकाश डालना, उसके बारे में यहाँ पर आपको लिखना है यहाँ पर। चलिए यहाँ से क्वेश्चन समाप्त हुआ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर जरूर करना ताकि आपको जिसको भी आप जिसको ज़रूरत हो वो देख सके यह पेपर। चलिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।